हेलो साथियों, स्वागत है आपके अपने परिवार एग्जामपुर में। मैं प्रबल सारे साथियों का दिल से आज के इस लाइव सेशन में स्वागत करता हूं। सबसे पहले जितने भी हमारे नए साथी हैं जिन्होंने अभी तक IAS PCS by Exampur channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप सारे लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप लोग इस परिवार को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। साथ ही साथ जो पीडीएफ की आपकी समस्या होती है कि पीडीएफ नहीं मिलता है, तो उसके लिए गूगल प्ले स्टोर पे जाके Exampur Official App को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। वहां पे जितने भी स्टडी मटेरियल है सब आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ कुछ और एक्स्ट्रा सोर्सेज आप चाहते हो अपने पढ़ने के लिए, स्टडी मटेरियल से रिलेटेड आप ज़्यादा किताब परचेज नहीं कर सकते, तो उसके लिए एग्जामपुर के टेलीग्राम चैनल परीक्षा घर को भी जरूर आप विजिट कीजिए। हमारे साथ आदित्य प्रताप, परी तिवारी, एस ठाकुर, फरिया मलिक, उसके बाद रिंकी सैनी, उसके बाद Aditya Singh, Saumya Verma, thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद आप सारे साथियों का इस लाइव सेशन में जुड़ने के लिए। एक बार स्टार्टिंग में आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि सारे के सारे लोग मिलके एक बार इस लाइव सेशन को शेयर कर दीजिए। उसके बाद हम अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं। और आज जैसा कि आपको पता है कि वैदिक सभ्यता में हम आगे के पड़ाव को देखेंगे, समझेंगे कि उनमें कौन सी बातों को आपको समझना है, क्या बातें जानने की ज़रूरत है। और आज आपको पता भी चलेगा कि कितनी सारी बातें आप जानते हैं। हमको उम्मीद है कि बहुत सारी बात आप जानते होंगे और कुछ नई चीज़ें आज आप सीखेंगे, इससे आपकी तैयारी बहुत मजबूत हो जाएगी। और साथ ही साथ मंडे से आप लोगों के लिए एक स्पेशल सेशन आ रहा है सात बजे से ग्यारह बजे तक, उसके लिए आप लोग जरूर तैयार रहिएगा। लेकिन अपनी क्लास ये बंद नहीं होगी, ये क्लास ग्यारह बजे से बारह बजे शिफ्ट हो जाएगी, मैंने आपको बता दिया है, ठीक है जी। तो बहुत सारे हमारे साथी कम से कम सात आठ जो अपने क्लास के जो रेगुलर बच्चे हैं उन उनको बहुत ज़्यादा टेंशन थी कि सर क्लास होगी कि नहीं। तो आप लोग हमारी इस क्लास को इस प्रकार से सीरियसली लेते हैं, तो दिल से हमारे सारे साथियों को बहुत बहुत आभार जिन्होंने ऑफलाइन कमेंट करके बोला है कि सर क्लास कंटिन्यू रखिएगा, कभी भी रखो हम जरूर आएंगे पढ़ने के लिए। तो आप सारे साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद दिल से। क्लास आपकी कंटिन्यू रहेगी, ग्यारह बजे से बारह बजे हम लोग क्लास को करेंगे ताकि किसी प्रकार की समस्या ना हो। और पैंतालीस दिन लगातार अगर आपकी टेस्ट हो जाएगी तो हमको लगता है कि उससे बाहर कुछ भी आपके पेपर में नहीं आएगा। और उसको अगर आप करके जाते हैं तो आपको किसी प्रकार की कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, इतना भी पूरा हमें विश्वास है, ठीक है ना। आप लोग एक बार शेयर कर दीजिए, ठीक है जी। Madheshiya Raj, Sandhya Gupta, Pooja Rani, thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद आप सारे साथियों का। संजना राजवंशी, अभिराजपाल, सबका। चलिए जी, बिना लेट किए हम अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं और आज देखते हैं कि क्या पढ़ना है। और कल मैं क्या करूंगा, कल मैं क्या करूंगा कि इस जो वैदिक सभ्यता जो आपका मतलब चैप्टर मैं अभी पढ़ा रहा हूं, तो जो थोड़ा बहुत बच जाएगा कल मैं बताऊंगा। और साथ ही साथ कल वाले सेशन में हम लोग कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन वैदिक सभ्यता पे प्रैक्टिस कर लेंगे।
देख लेंगे कि वह क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो रहे हैं कि नहीं हो रहा है। नहीं होंगे तो मैं आपको एक्सप्लेन करके जरूर आपको समझाने और बताने की बात करूंगा, ठीक है जी। चलिए, गुड इवनिंग कार्तिक कुमार सिंह भाई मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। एक मेरा साथी कोई पूछ रहा था कि सर यूपीएससी में मैथ्स आता है कि नहीं, तो एक बार आप हमारे IAS PCS by Exampur channel पे जरूर एक बार जाके देखिएगा कि एक वीडियोज बताई गई है, उसमें क्या-क्या पूछा जाता है, क्या-क्या नहीं पूछा जाता है, सिलेबस में आपको क्या-क्या पढ़ना है, किस प्रकार से ऑप्शनल का कितना पेपर होता है, जीएस का कितना होता है, सीसेट का मतलब क्या होता है, सारी चीज़ें वो बताई गई है। लेकिन कार्तिक अगर फिर से भी आपको दिक्कत है तो कभी मैं कोई स्पेशल सेशन लूँगा तो उसमें भाई ज़रूर आपकी बातों को मैं चर्चा करूँगा, बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है जी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सारे साथियों का। चलो <clears throat> आगे की बात करते हैं। एक बार आप लोग क्लास को शेयर और लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलिए अब चर्चा करते हैं कि आज हम कल के बातों से अपनी शुरुआत करेंगे, जहां पे मैंने आप सामाजिक संगठन पढ़ा के छोड़ा था, तो आज हम लोग शुरू करेंगे ऋग्वैदिक देवता से, यानी धर्मों का कूट किस, किस प्रकार से था, किस प्रकार के देवता को मानते थे, किस प्रकार से उनका सारा संगठन था, किस प्रकार से उनका धार्मिक अनुष्ठान होता था, इनकी चर्चा आज हम करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग समझना है कि इन लोगों के बीच में वर्षा का होना, वर्षा का होना, सूर्य और चंद्रमा का उदय होना, नदी पर्वत का अस्तित्व, ये जो वैदिक काल के लोग थे उनके लिए ये सब पहेली जैसा लगता था। कैसा लगता था? पजल जैसा लगता था। लगता था ये क्या चीज है, ये क्यों होता है, क्योंकि उसका कारण उनको पता नहीं था। बाद में जब मानव विकास हुआ, जब मानव का विकास हुआ, सभ्यता का विकास हुआ, धीरे धीरे आपके भूगोल आया, उससे पता लगाया गया भी इसके पीछे कारण क्या है। लेकिन जो वैदिक सभ्यता के आपके लोग थे, जो ऋग्वैदिक काल के लोग थे, ठीक है ना, सबको, सब लोगों को क्या लगता था, हाँ पूरा करा के ही करेंगे शुभम। अब आप देखो, इसीलिए मैंने, मैं कोई भी काम ऐसा नहीं करना चाहता हूं जो आप लोगों को पसंद ना हो। मैंने पहले पूछ लिया कि आप लोगों को क्या लगता है कि आपकी क्लास एक कंटिन्यू रहनी चाहिए कि नहीं रहनी चाहिए। ऐसा मैं नहीं बोलूंगा कि हजारों बच्चों ने कमेंट करके बोला कि नहीं सर ये क्लास आपकी कंटिन्यू रहनी चाहिए, ऐसा कुछ। मात्र सात या आठ या आठ या दस बच्चे थे जिन्होंने बोला कि नहीं सर ये क्लास होनी चाहिए। यानी दस, मैंने क्या बोला कि अब आपकी क्लास में सही है कि एक सौ पचास लोग, एक सौ साठ लोग आ जाते हैं देखने के लिए, लेकिन इस क्लास में दस से बीस बच्चे ऐसे हैं जो इस क्लास के इंपॉर्टेंस को समझते हैं, जिन्होंने ऑफलाइन कमेंट करके वो चीज़ें बताई। पंद्रह सोलह बच्चे थे, बीस बच्चे लगभग, उनका मैंने कमेंट आज पढ़ा, हमको भी अच्छा लगा कि चलो यार जीवन में हमने भी कुछ कमाया, आप लोगों के बीच में मैंने वो विश्वास बनाई। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सारे साथियों का दिल से। क्लास आपकी कंटिन्यू रहेगी, इसके लिए हमको कितना भी मेहनत करना पड़े, ग्यारह बजे से बारह बजे रात को हम लोग पढ़ेंगे, उसी जोश के साथ पढ़ेंगे, उसी बेहतरीन कंटेंट के साथ पढ़ेंगे, और आपकी टेस्ट भी चलता रहेगा, आपकी कोर्स सब्जेक्ट की क्लासेस भी चलती रहेगी, और इस प्रकार से कोई भी आपको टेंशन नहीं होगा, आपकी भी हड़बड़ी नहीं होगी, हमको भी हड़बड़ी नहीं होगा, प्यार से चीजों को आगे करते जाएंगे, ठीक है जी।
चलिए तो बात समझ में आ गया। तो मैंने क्या बताया कि ऋग्वैदिक काल के जो लोग थे उनके लिए वर्षा का होना, सूर्य और चंद्रमा का उदय, साथ ही साथ नदी पर्वत का अस्तित्व, ये सारी की सारी बातें उन लोगों के लिए एक पहेली जैसा था, उन लोगों के लिए एक पजल जैसा था, उन लोगों को समझ में नहीं आता था क्यों होता है। फिर यहाँ पे दूसरी बात, हम धर्म की बात कर रहे हैं, रिलीजन की बात कर रहे हैं। ऋग्वेद में सबसे अधिक अगर किसी प्रतापी देवता की चर्चा करी गई है, यानी ऋग्वेद में सबसे महत्वपूर्ण अगर कोई आपका देवता था तो देवता कौन थे? आपके इंद्र थे। इनके बारे में इंद्र को क्या बोला गया है आपके ऋग्वेद में? पुरंदर बोला गया। मैंने पहले ही आपको बहुत बार स्पष्ट किया है, फिर से आपको स्पष्ट कर देते हैं कि जब भी हम ये ऋग्वैदिक काल की या वैदिक सभ्यता की बात करते हैं तो वेद से संबंधित जितनी भी बातें हैं उन्हीं को हम करते हैं, जो वहां पे बातें बताई गई है उन्हीं चीजों को हम लोग पढ़ते हैं। तो इंद्र को क्या बोला गया? पुरंदर बोला गया। पुरंदर का मतलब क्या आता है? जो किला और आवास के संग्रह को क्या करता है? तोड़ता है। जो किला को तोड़ता है, किला को जीत लेता है, उसी को पुरंदर कहा जाता है। तो ऋग्वेद में सबसे महत्वपूर्ण अगर आपके देवता की बात करें तो वो आपके इंद्र थे और उनको क्या बोला गया? तो उनको पुरंदर बोला गया, अर्थात किला को जीतने वाला बोला गया। और पहली बात मैंने क्या बताई कि ऋग्वैदिक काल के जो देवता के बारे में अगर चर्चा करें तो वहां के उस समय के जो निवासी थे उनका वर्षा का होना, नदी पर्वत का अस्तित्व, सूर्य और चंद्रमा का उदय होना, ये सारी की सारी बात उनके लिए पजल या पहेली लगती थी। फिर हमने इंद्र के बारे में बताया, इंद्र को क्या बोला गया? आपका बादल का देवता बोला गया। 250 सूक्त इनके बारे में लिखा गया है। आपको पता है ना कि टोटल ऋग्वेद में कितने आपके मंडल हैं, कितने आपके सूक्त हैं, ये सारी चीजें आप लोग जानते होंगे। तो इंद्र जो बादल के आपके देवता, उनके बारे में क्या बताया गया, इन पे 250 सूक्त आपके लिखे गए हैं। और अग्नि की बात करें तो अग्नि पर 200 सूक्त लिखे गए हैं। वरुण और सोम की भी चर्चा होती है। वरुण एक देवता है आपके, आंधी के देवता, मरुत इनको बोला गया है। सोम जो है एक प्रकार के मादक रक्स होता था और उन्हीं से संबंधित ये सोम भी है जिनका नौवें मंडल में यानी ऋग्वेद में नौवें मंडल में इनकी चर्चा करी गई है। यानी यहाँ पे हमने एक जो सबसे महत्वपूर्ण बात सीखा, वो महत्वपूर्ण बात क्या था कि सबसे अगर प्रतापी देवता की बात करते हैं, सबसे प्रमुख अगर देवता की बात करें तो आपके ऋग्वैदिक काल में वो कौन थे? आपके इंद्र थे, जिनके ऊपर तो क्रम कभी-कभी आपके पूछ देता है, तो इंद्र पे कितना था आपका? 250 सूक्त था। अगर अग्नि की बात करें तो अग्नि पे कितना था आपका? 200 सूक्त था। इस बात को आप लोग समझिएगा। अब यहां पे एक बात मैंने क्या बोला कि जब भी हम लोग पढ़ते हैं तो हम लोग कंपैरिजन करते हैं कि उस समय हमारे पास ये सभ्यता थी तो हमारे समकालीन कौन सी सभ्यताएं थी। तो यहां पे इस चीज को समझिए कि अग्नि की उपासना नहीं, अग्नि की उपासना यानी कहने मतलब कि ये लोग यज्ञ अनुष्ठान करते थे तो उसमें अग्नि का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल था। तो बोले कि अग्नि में बिलीफ या अग्नि में उपासना ने केवल भारत में ही नहीं बल्कि ईरान में भी इसकी उपासना होती थी। तो मैंने आपको कल के भी क्लास में आपको बताई थी बातें कि ये सारी जो अग्नि का जो आपका रोल है या जो नहाने का जो रोल है, स्नान करने का आप किसी भी यज्ञ के पहले, वो कहीं ना कहीं ईरान में भी उस चीज का कूट आपका मिलता है। तो यही बात यहाँ पे भी आपको बताया जा रहा है कि अग्नि की उपासना ने केवल भारत में नहीं बल्कि ईरान में भी होती थी। उस समय ईरान आपका समकालीन सभ्यता था, वहां की चीजों के बारे में मैंने बताया था, तो वहां के भी बारे में इसके बारे में चर्चा कर रहा है। अब हम नेक्स्ट चर्चा करते हैं कि वैदिक काल में अग्नि ने देवताओं, और देखो अब यहां पे एक बात मैं आपको बता रहा हूं कि अग्नि क्या करता था, आप भी समझिए। हम लोग क्या करते हैं, अगर किसी देवता की स्तुति करते हैं या किसी देवता से प्रार्थना करते हैं, कोई यज्ञ करते हैं, कोई अनुष्ठान करते हैं, तो उसके लिए हम लोग हवन करते हैं, यज्ञ कुंड बनाते हैं, उसमें अपना हम लोग हवन डालते हैं, ठीक है जी। तो वो डालने के पीछे क्या होता है, क्योंकि हमारा ऐसा विश्वास है कि अगर हम अग्नि के माध्यम से करेंगे तो हमारी बातें पूर्ण हो जाएगी, हमारी जो मांगे है वो पूर्ण हो जाएगी, जो चीज जिस चीज के लिए मैं ये, ये यज्ञ संपन्न कराने जा रहा हूं वो हमारा पूर्ण हो जाएगा। तो इसीलिए आपको भी पता है, यहां पे भी बातें बताई गई कि अग्नि को लोग क्या बोलते थे कि भाई देवताओं से कनेक्शन का एक मीडियम है, यानी मीडिएटर इनको मानते थे, मध्यस्थता की, मानव और देवताओं के बीच में किसका काम करते हैं, मध्यस्थता का काम करते हैं। मारुत के बारे में मैंने बताया, मरुत के बारे में, मरुत क्या थे आपके, मरुत क्या थे आपके, आंधी के देवता। देवताओं में कुछ देवियों की भी चर्चा करी गई है। अभी तक जितनी भी हमारी क्लास की देवियां वो भी चक्कर में पड़ी होंगी कि सर केवल देवता देवता बता रहे हैं और देवी आप बता नहीं रहे। तो भाई उसमें देवियों की भी चर्चा मिलती है अगर बात करें, लेकिन देखो देवियों की चर्चा तो मिली है, लेकिन जिस प्रकार से आपके इंद्र का, जिस प्रकार से आपके वरुण मारुत का, जिस प्रकार से आपके अग्नि का, जिस प्रकार से वरुण का, जिस प्रकार से सोम का जो प्रमुखता उस समय के समाज में था, उस प्रकार से देवियों की प्रमुखता नहीं थी। लेकिन यह कहना गलत होगा कि देवियों का साक्ष्य या उनके नामों का उद्धरण आपका नहीं मिला, मिला है उनके नामों का उद्धरण। जैसे हम बात करें तो एक देवी का नाम मिलता उषा, एक का नाम मिलता अदिति। और आप जो हिंदी पढ़ने वाले जो साथी हैं, बचपन में उन्होंने पर्यायवाची शब्द पढ़ा होगा। तो ये जो प्रभात होता है, सुबह होता है, सुबह को उषा और अदिति के नाम से जाना जाता है। तो अदिति और उषा नाम दो आपकी देवियों की भी चर्चा मिलती है और ये समय के प्रतिरूप है, सुबह के समय के प्रतिरूप में इनको। तो मैंने क्या बातें बताई कि देवियों की भी चर्चा मिली है लेकिन उनको प्रमुखता प्रदान नहीं हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ कि जिस तरीके से दे-, देवताओं की प्रमुखता आपको देखने को मिलती है, उनके ऊपर जो सूक्त आपके लिखे गए हैं, जो अधिकांश सूक्त आपके सूक्त आपके इंद्र पे लिखे गए हैं, अग्नि पे लिखे गए हैं, उस तरीके का इंपॉर्टेंस इनमें नहीं दिखता है। लेकिन अगर हम ये बोले कि देवियों का कोई मत साक्ष्य प्राप्त नहीं होता है तो ये बात गलत होगी। देवियों का भी नाम उद्धरण मिलता है, कमी मिलता है, उनको प्रमुखता उस प्रकार से नहीं प्राप्त थी, लेकिन उनका नाम आपका मिलता है। फिर मैंने क्या बताया कि वैदिक वैदिक काल में स्तुति पाठ, स्तुति पाठ का मतलब क्या होता है, सारे लोग जानते हैं, मंत्रों का उच्चारण।
मंत्रों का उच्चारण बहुत जोर पे था, सामूहिक भी होता था, अलग-अलग भी होता था। अभी के टाइम में भी देखते हैं कि बहुत सारा पूजा पाठ जो होता है एक साथ बैठ के भी होता है और बहुत सारा पूजा पाठ आप इंडिविजुअल लेवल पे भी कर सकते हैं, अलग-अलग लेवल पे भी कर सकते हैं। तो ठीक उसी प्रकार से बता रहा है कि ऋग्वैदिक काल में, ऋग्वैदिक काल में, ठीक है, ऋग्वैदिक काल में आपके क्या होते थे, स्तुति पाठ पे बहुत ज्यादा जोर था, सामूहिक भी होता था और अलग-अलग भी होता था। फिर बताया जाता है कि मैंने पहले भी इस चीज की बात करी, हर कबीला या गोत्र का अपना अलग-अलग देवता होता था। हर सारे कबीले जो भी अलग-अलग कबीले थे, उन जो अलग-अलग आपके गोत्र थे उनके अलग-अलग क्या होते थे, आपके देवता होते थे। फिर बताया जा रहा है कि इंद्र और अग्नि, ये दो भगवान की चर्चा करें तो समस्त जन द्वारा, मतलब जो लोग बलि चढ़ाते थे उस बलि को ग्रहण करने के लिए क्या होते थे, आहूत होते थे। यानी इन दोनों को संकल्प करके, इन दोनों को अपना आराध्य देव मान के ही वो बलि चढ़ाई जाती थी, जिस बलि की चर्चा बराबर हम करते थे। एक एक पॉइंट को प्यार से समझिए, मैं धीरे धीरे इसलिए समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। अब चलिए, अब हम यहाँ पे कुछ बातें आपको दिखाना चाहते हैं, ध्यान से आप लोग देखना, ये चीज पीडीएफ में भी रहेगा, एक दो बार रिवीजन कर लेना। यहां पे मैं आपको क्या दिखाना चाहता हूं, यहां पे मैं आपको दिखाना चाहता हूं कुछ नदियों के नाम, उनका नाम पहले क्या था, ऋग्वेद में उनका नाम क्या मिलता है और वर्तमान समय में उनको किस नाम से जाना जाता है, यह चर्चा मैं आपके सामने में करने जा रहा हूं। अगर हम बात करें अस्किनी, तो वर्तमान के चिनाब नदी से जाना जाता है। बिपाशा की बात करें तो ब्यास के नाम से जाना जाता है। इस बिपाशा का मतलब कुछ और मत निकाल लेना, बिपाशा ब्यास का नाम था। परुसनी रावी नदी का नाम था, जिसके किनारे पे आपके दस राज युद्ध हुए थे। वितस्तता आपके झेलम का नाम था, जिसके किनारे पे मैंने हाइडेस्पीच का युद्ध बताया था आपके सिकंदर और पोरस के बीच में। फिर मैंने कुभा, कुभा किसका नाम था जी, काबुल का नाम था, वर्तमान में अफगानिस्तान में। क्रूमी किसका नाम था, कुर्रम का नाम था। गोमती कौन थी आपकी, गोमल नदी थी। सुवास्तु कौन था आपका, स्वात नदी। सादानीरा कौन सा था आपका, गंडक नदी। सुतुद्री किसको बोला जाता था, सतलज नदी को। और दृशदती किसको बोला जाता था, घग्गर नदी को। तो इस प्रकार से मैंने आपको ये बातें चर्चा करने की कोशिश करी। आपके पेपर में भी कभी-कभी आता है कि उसके पुराने नाम भी आपको दे देते हैं और पूछा जाता है कि आधुनिक समय में उसको किस नाम से जाना जाता है। तो इस बात की भी चर्चा आप लोग जरूर समझिएगा और इसको रिविजन करके रखिएगा। महत्वपूर्ण नदियों की बात करें तो किसको किसको आप लोगों को ध्यान में रखने की जरूरत है, तो किसको किसको रखने की जरूरत है, किसको किसको आपके चिनाब को रखने की जरूरत है, ब्यास को रखने की जरूरत है, रावी को हो गया, झेलम को हो गया, अगर हम बात करें इधर गंडक को हो गया, ठीक है जी, सतलज को हो गया। इन जो छह सात जो नदियों का नाम है, घग्गर का भी याद कर सकते हैं। तो इनको बार बार आप रिवीजन करना और इससे रिलेटेड आपके पेपर में हमेशा मैचिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। तो मैं कोशिश करता हूं कि थोड़ा ज्यादा पढ़ेंगे, लेकिन कुछ ऐसा नहीं छोड़ेंगे कि जो हमारे पेपर में आ जाए और बाद में हम लोग फंस जाए, ऐसा काम हम लोग नहीं करेंगे।
एक बार हमारे सारे प्यारे साथियों से रिक्वेस्ट है, एक बार हमारे सारे प्यारे साथियों से रिक्वेस्ट है कि जो भी हमारे इस लाइव सेशन को देख रहे हैं, अगर उनको मेरी बातें समझ में आ रही है, उनको अगर ये क्लास अच्छा लग रहा है, तो एक बार सारे के सारे 90 साथी इस क्लास को देख रहे हैं और अभी तक 100 लाइक भी नहीं हुआ है, तो इससे बुरी बात क्या हो सकती है। तो प्लीज़ आप लोग अपने पावर को हमेशा दिखाते रहिए, क्योंकि आपके प्यार और समर्थन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। केवल आप लोगों के चलते और आप लोगों के विश के चलते, आप लोगों की प्रिपरेशन बहुत शानदार हो, अच्छी हो, उसके चलते मैं रात को 11 बजे से क्लास लेने के लिए तैयार हूँ, केवल आप लोगों के चलते। तो आप लोगों का भी तो कुछ महत्वपूर्ण फर्ज बनता है ना हमारे लिए, इस चीज को ध्यान रखिए। आप लोगों का भी बनता है ना कि जब मैं आपके लिए मरने के लिए तैयार हूं तो एक छोटा सा काम आप लोग नहीं कर सकते। मैं ये नहीं बोलता हूं कि क्लास में केवल शेयर लाइक करिए, यार पाँच पाँच मिनट में, दस दस मिनट में, सात सात आठ आठ मिनट में एक बार शेयर करते रहो, लाइक करते रहिए। जितने भी हमारे साथी जुड़े हुए हैं, जितने भी साथी जुड़े हैं, अगर आपको क्लास अच्छा लगता है तो प्लीज आप लोग करिए, क्योंकि आपके सपोर्ट और प्यार की बहुत ज्यादा जरूरत है। जी आदि प्रिंसी सही बोल रही हैं आप, एक बार सब लोग शेयर कर दो प्लीज। देखिए यहाँ पे जो बच्चे, मान लो कि कुछ बच्चे हैं जो, या वो बच्चे हैं कि नहीं है वो भी हमको पता नहीं है, वो लोग आके क्लास में जैसे मान लो कि डिसलाइक कर देते हैं, उनसे हमारी कोई शिकायत नहीं। आप अच्छे से पढ़िए, मन लगा के आप चीज़ों को समझिए, नोट डाउन कीजिए, बस आप सफलता जरूर पाइए। और जिस एग्जाम की अभी आप तैयारी करते हैं आपको जरूर उसमें सफलता मिले, मेरी बेस्ट विशेज आपके साथ है। तो जितने भी साथी इस क्लास को देख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं अंकित, चलिए सब लोग, सब लोग एक बार शेयर कर दीजिए आप लोग। मंडे से शुरू होगा रूप कुमार, मंडे से आपका 11 बजे से क्लास होगा। सब लोग एक बार शेयर कर दीजिए, बस सारे लोगों से रिक्वेस्ट है। अब मैं आगे बताना चाहता हूं, अब हम आगे किसका डिस्कशन करना चाहते हैं, तो आगे हम ये बताना चाहते हैं कि ऋग्वैदिक जो आर्य थे, जो ऋग्वैदिक काल के लोग थे, उनका समाज किस प्रकार से था, उनका समाज किस प्रकार से था, उन, उस समाज में स्त्रियों की क्या स्थिति थी, मनोरंजन के क्या साधन थे आपके, और साथ ही साथ व्यापार किस प्रकार के होते थे। तो मैं सारी बातों की चर्चा इनके बीच में करना चाहता हूं। क्या-क्या बताना चाहता हूं मैं, तो भाई उस समय के समाज कैसा था, उस समाज में स्त्रियों की स्थिति कैसी थी आपकी, मनोरंजन के साधन क्या-क्या थे उनके, और व्यापार किस प्रकार से वो करते थे, इसकी चर्चा मैं आपके बीच में रखना चाहता हूं। अब, अब मैं आगे बताना चाहता हूं कि ऋग्वेद में एक वर्ड की चर्चा आपको मिली है। उस वर्ड को क्या बोला जाता है जी? जयदेस्तम बोला जाता है। जयदेस्तम ये ईरानी वर्ड है। इस वर्ड का मतलब क्या है जी? इस वर्ड का मतलब क्या है कि पत्नी ही गृह है। यानी यहां पे स्पष्ट तौर पे क्या बताया गया है, महिलाओं के इंपॉर्टेंस को बताया गया है, महिलाओं के इंपॉर्टेंस को बताया गया है, जिसमें ऋग्वेद में एक वर्ड का प्रयोग किया गया है, और वो वर्ड कौन सा है, जयदेस्तम। और इसमें क्या बताया गया, बोला कि पत्नी ही गृह है। अगर आपकी वाइफ है, अगर महिला है तो घर है, महिला के बिना कोई घर नहीं है, सीधे सी बात है।
महिला है तो घर है, महिला के बिना कोई घर नहीं है। सब लोग शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए सारे लोग। तो बोले कि क्या बोला कि उस वर्ड का प्रयोग किया गया और उस वर्ड का मतलब क्या है, पत्नी ही गृह है कहकर उसके नेतृत्व को एक्सेप्ट किया गया है, उसके लीडरशिप को एक्सेप्ट किया गया कि महिला का कितना ज्यादा इंपॉर्टेंस है, ये चीज एक्सेप्ट किया गया। फिर बोला कि शतपथ ब्राह्मण में, शतपथ ब्राह्मण में पत्नी को क्या बोला गया, पति की अर्धांगिनी कहा गया है। तो भाई पुरातन चीजों में ही बताया गया महिलाओं के एक्सेप्टेंस, महिलाओं की इंपॉर्टेंस, उनकी लीडरशिप को एक्सेप्ट किया गया है कि भाई वही एक शख्स है, महिला ही वो शक्ति है जो पूरे के पूरे परिवार को आपके अच्छे से सबके साथ लेके चल सकती है। आपके परिवार के डेवलपमेंट में वो एक क्या बोलते हैं, एक रास्ता बन जस-, बन सकती है, एक एलिमेंट बन सकती है, उनके बिना कुछ भी आपका संभव नहीं है। तो ये आपके ऋग्वेद में भी इस बात की चर्चा मिलती है। और शतपथ ब्राह्मण में जो यूज वर्ड यूज करते हैं ना कि यह हमारी अर्धांगिनी है, इसका मतलब है कि उस अर्धांगिनी की चर्चा आपके पुरातन ग्रंथों में भी मिला है और वो कहां पे मिला है, शतपथ ब्राह्मण में मिला है। तो आप लोग भी जब IAS PCS में सेलेक्ट हो जाओगे, आप लोग भी आई कभी डीएम बन जाओगे, एसडीएम बन जाओगे, आईपीएस बन जाओगे, डीएसपी बन जाओगे, तो आपको भी अपनी अच्छी वाली अर्धांगिनी मिलेगी। अगर मान लो कि नहीं बने तो फिर तो डसने वाली अर्धांगिनी मिलेगी, तो समस्या फिर हो जाएगी। इसलिए मैं बोलता हूं कि जी लगा के पढ़ो, मन लगा के पढ़ो, अच्छे तरीके से पढ़ो। और जो हमारी बहनें हैं उनको भी मैं बोलता हूं कि अच्छे से पढ़ लेगी, एसडीएम डीएसपी बन जाएगी तो फिर जीवन धन्य हो जाएगा। उसके बाद जो भी करना चाहती हैं लाइफ में कर सकती हैं। सब लोग एक बार शेयर कर दीजिए। तो अब यहां पे दूसरी बात बोले कि कन्या की जब विदाई होती थी तो उसके विदाई के समय उपहार में क्या दिया जाता था? उपहार में आपके क्या दिए जाते थे? गाय दिए जाते थे। क्या दिए जाते थे? गाय दिए जाते थे, कुछ द्रव्य दिए जाते थे, और उस चीज को क्या बोला जाता था? वहतु के नाम से जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था? तो उसको वहतु के नाम से जाना जाता था। तो जो भी वस्तु उसको विदाई के समय में दिया जाता था, उस समय दहेज का कहीं पे कोई साक्ष्य नहीं मिल रहा है, लेकिन ये बताया जा रहा है कि माता पिता अपनी इच्छा के अनुरूप, इच्छा के अनुसार अपनी बेटी को, अपनी पुत्री को जब विदा कर रहे हैं तो वो उसको कुछ उपहार देते थे, और वो उपहार आज के समय का दहेज तो नहीं होता होगा, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है। बात समझ में आ गया आपको? तो क्या होता है, कन्या की विदाई के समय उसको दिया जाता था। फिर मैंने क्या <laughs> फिर मैंने क्या बोला कि स्त्रियों में पुनर्विवाह और नियोग प्रथा भी आपकी प्रचलित थी। पुनर्विवाह का मतलब क्या है कि फिर से आप शादी कर सकते थे। नियोग प्रथा से जो उत्पन्न संतान है उसको छेजन बोला जाता था, कहलाती थी। इसका मतलब क्या है कि उसको वैध माना जाता था, उसको किसी प्रकार से कोई भी उंगली नहीं कर सकता था उसका। इस चीज को समझिए, खूब प्यार से समझो, मजा आ रहा है ना आप लोगों को। जो कन्याएं, मान लो कि जो जीवन भर, मतलब कन्याओं की जो सलमान खान होती थी उसको क्या बोला जाता था? तो कन्याओं की सलमान खान बोला जा सकता है, कोई और तो साक्ष्य नहीं मिलता आपको। हाँ, तो बोले कि उसको कुंवारी रहती थी, उसको क्या बोला जाता था? अमाजू कहा जाता था। किस नाम से उसको पुकारा जाता था? अमाजू। यानी जो भी कन्या आपके जीवन भर अविवाहित रहती थी, अविवाहित रहती थी, उसके चलते उसको क्या बोला जाता था? अमाजू का शब्द प्रयोग किया जाता था, अमाजू बताया जाता था। एक बार सारे के सारे लोग प्लीज एक बार शेयर कर दीजिए इस सेशन को। आज अच्छा लग रहा है आप लोगों को, बहुत दिनों के बाद सारे लोग कमेंट में हंस रहे हैं। Thank you so much. जीवन में हमेशा खुश रहना चाहिए, जीवन में हमेशा खुश रहना चाहिए। जितना आपको मिलना होगा ना वो मिलेगा, उसको कोई नहीं रोक सकता है। दुनिया की कोई भी ताकत किसी के तरक्की में बाधा नहीं बन सकती है। वो समय होता है, परिस्थिति होता है जिस समय इंसान थोड़ा परेशान हो जाता है। उस परिस्थिति के अगर चपेट में आप नहीं आए, उस परिस्थिति को अगर अपने पार पा लिया, तो कोई भी ताकत आपको नहीं रोक सकती है। और जो उस परिस्थिति से निकल जाता है वही तो विजेता कहलाता है, वही तो विजेता कहलाता है। बहुत सारी महिलाओं के बारे में हमने पढ़ा है, आपने भी पढ़ा होगा, सुना भी होगा, ठीक है, सुना भी होगा आप लोगों ने, सारे लोगों ने कि बहुत सारी महिलाएं शादी के बाद बहुत अच्छा करती है जीवन में। हमारी बहुत सारी बहनें हैं यहाँ पे जिनके अपने अपने बालक हैं, बालिकाएं हैं, तब भी वो स्ट्रगल करती हैं। और आप लोगों जैसे, हमारे जैसे मेहनत करके पढ़ती हैं और एक दिन वो लाइफ में बहुत अच्छा करेंगे। उनके लिए बेस्ट विशेज है हमारे तरफ से, सबके लिए बेस्ट विशेज है कि लाइफ में खूब करिए आप लोग, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए। और एक बार सारे के सारे लोग प्लीज एक बार शेयर कर दीजिए इस सेशन को। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो शेयर कर दीजिए, सब लोग शेयर कर दो। तो मैंने क्या बोला कि जो कन्याएं जीवन भर कुंवारी रहती थी उनको अमाजू कहा जाता था। और समाज में अगर हम सती प्रथा की बात करें तो इसके प्रचलन का उदाहरण कहीं पे भी आपका नहीं मिला है। यानी ऋग्वैदिक समाज में बात करें तो सती प्रथा का उदाहरण कहीं पे भी आपका नहीं मिला। सब लोग एक बार शेयर कर दो प्लीज आप लोग। तो शिक्षित स्त्रियों की बात करें, उस समय महिलाएं पढ़ा करती थी, कम ही मात्रा में था, उनके नाम कम मात्रा में मिलते हैं, कम संख्या उनका मिलता है, लेकिन वो लोग पढ़ा करती थी। तो बताया जाता है कुछ नाम जैसे घोषा, लोपामुद्रा, विश्वसारा, विश्ववारा, अपाला, ये सारे के सारे नाम जो मिलते हैं ये शिक्षित महिलाओं के नाम मिले हैं। जिसमें लोपामुद्रा के बारे में बताया जाता है कि अगस्त ऋषि की पत्नी थी। किसकी पत्नी थी? अगस्त ऋषि की पत्नी थी। इन सारे महिलाओं के बारे में मैंने क्या बताया, सब पढ़ी लिखी महिलाएं होती थी। फिर अगर आर्य की बात करें तो मांसाहारी और शाकाहारी दोनों प्रकार के भोजन करते थे।
दोनों प्रकार के भोजन करते थे। एक आपके नए प्रकार का एक वर्ड मिला है, उसको बोला जाता है क्षीर पाकावदन। क्या बोला गया? क्षीर पाकावदन। इसका मतलब क्या कि जब दूध में पकी हुई जो खीर होती थी, दूध में जो खीर हम लोग बनाते हैं ना चावल को डाल के, तो दूध में जो पकी हुई खीर थी उसके लिए इस वर्ड का प्रयोग मिलता है। और जब जौ की सत्तू को, जब जौ की सत्तू को दही में मिला के बनाया जाता था एक नया पदार्थ, तो उसको क्या बोला जाता था? करम्भ बोला जाता था। तो इस प्रकार के कुछ खाद्य पदार्थ का भी नाम मिला है। तो मैंने दो बात बताई आपको कि आर्य जो थे वो शाकाहारी भी थे, वो मांसाहारी भी थे, पहली बात। दूसरी बात कि वो दो तीन नए प्रकार के आपके पदार्थ को भी देखने को मिलता है। तो एक तो खीर का साक्ष्य मैंने आपको बताया, दूसरा मैंने बोला कि जब जौ के सत्तू को दही में मिलाते थे तो एक नया पदार्थ बनाते थे ये लोग, जिसको करम्भ के नाम से जानते हैं, वो भी इनका खाद्य था, वो भी इसको खाते थे। इसके बारे में फिर बताया जाता है कि ऋग्वैदिक काल में तीन प्रकार के वस्त्र प्रचलित थे। अब भाई कपड़े के बारे में भी बात करना जरूरी है कि किस प्रकार के कपड़े पहना करते थे। तो तीन प्रकार के कपड़े पहना करते थे, निवी, वासस और अधिवासस। स्त्री और पुरुष, स्त्री और पुरुष दोनों भी क्या करते थे? आभूषण पहनते थे, ऑर्नामेंट ज्वेलरी पहनते थे। ऋग्वेद आर्य आमोद प्रमोद का जीवन भी व्यतीत करते थे। कहने का मतलब कि घूमने फिरने का भी शौक था इनको, और पूरा का पूरा मनोरंजन भी आप ये लोग करते थे। ये सारी बात आप लोगों को समझना है। मनोरंजन के साधन की बात करें तो ये लोग मनोरंजन के लिए क्या करते हैं, जैसे आज के टाइम में पबजी खेलते हो आप लोग, मूवी देखते हो, व्हाट्सएप पे चैट आई करते हो, क्या उसको बोलते हैं, चैट करते हो, ठीक है ना, इस प्रकार के अलग अलग काम करते हो, मूवी देखते हो, फिल्म देखते हो, सीरियल देखते हो। तो उसी तरीके से उनके पास तो भाई वाईफाई था नहीं, तो क्या करते होंगे, तो रथ दौड़ करते थे वो लोग, रथों का रेस लगाते थे, घोड़े का रेस लगाते थे, पासा खेलते थे। अगर वाद्यों में बात करें कि म्यूजिक में क्या बजाते थे, तो झांझ, मंजीरा, दुदुम्बी, करकरी, वीणा, बांसुरी, ये सारे के सारे का उल्लेख मिलता है। और बताया जाए कि आर्यों की संस्कृति किस प्रकार की थी, तो मैंने पहले ही आपको डिस्कस कर दिया कि किस प्रकार की सभ्यता थी, किस प्रकार की संस्कृति थी। तो आंसर क्या होगा, ग्रामीण संस्कृति थी। ऋग्वेद में पशुपालन की तुलना में, ऋग्वेद में पशुपालन की तुलना में आपके कृषि का साक्ष्य मिला है। अस्थायी बसावट शुरू हो गया था, आपके लोग अस्थायी रूप से बसने लगे थे, जंगलों को साफ करके वहां पे खेत बनाया जाने लगा था। फसलों का साक्ष्य भी आपके मिला है। उर्वरा या क्षेत्र जो है वो कृषि योग्य भूमि को कहा जाता था। तो इसमें इस वर्ड की चर्चा मिली है ऋग्वेद में, उर्वरा या क्षेत्र, जिससे मतलब लगाया जाता है कि वो लोग कृषि के लिए भूमि का प्रयोग करते थे। ऋग्वेद में कुल्या यानी नहर की बात, कूप तथा अवट यानी खोद के जो जगह गड्ढे बनाए जाते थे उसकी बात। फिर उसके बाद अश्म चक्र, किसकी बात कर रहा है? अश्म चक्र यानी रहट की चरखी, जिससे आप कुएं से क्या निकालते थे, पानी निकालते थे। इन सारी चीजों का उल्लेख आपके ऋग्वेद में मिलता है। देख लो जी कि कैसा कैसा नाम है, थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा। अब चलो अब बताया जाता है कि भाई हड़प्पा सभ्यता में हमने देखा था कि उस समय जो व्यापार था उन्नत अवस्था में था। ठीक है जी, शादी के पहले बन जाओगी तो, तो और अच्छी बात है ना, ठीक है ना। जिसकी हो गई है उसके बारे में मैं बता रहा हूं कि जिनकी हो गई है उनकी भी बनने की संभावना है, वो लोग और अच्छे से बन सकते हैं, क्योंकि अगर नहीं हुई है जिसकी शादी है उसको पचास तरीके का टेंशन है, जिसकी हो गई है जो नाइन्टी परसेंट वाला टेंशन है वो तो उनके जीवन से हट गया ना, अब तो कोई टेंशन नहीं, अब तो शादी होती सब हो गई, अब आराम से भाई न प्रेम प्यार का चक्कर न किसी चक-, चीज का चक्कर, आराम से पढ़ो लिखो, खूब धमाल मचाइए। ठीक है, तो सब लोग प्यार से पढ़ें। एक बार सारे के सारे हमारे प्यारे साथी एक बार शानदार तरीके से इस लाइव सेशन को शेयर कर दीजिए, सब लोग शेयर कर दो। तेजवीर सिंह भाई मेरा, इस तरीके की बात मत करा करो, आप लोग बहुत अच्छे बालक हो, इस तरीके के लैंग्वेज का प्रयोग करोगे तो अच्छा नहीं लगेगा ना। सब लोग अपने भाई बहन हैं, मिलजुल के आज हंस रहे हैं तो हंस लेना है, लेकिन क्यों पर्सनली कमेंट नहीं करना है ना, वो मेरा अधिकार क्षेत्र है कि मैं किसी को बोल सकता हूँ, उसमें आप किसी का अधिकार क्षेत्र नहीं है कि पर्सनली आप किसी को टारगेट कर सकते हैं ना। अगर आप हमारी रिस्पेक्ट करते हैं तो इस तरीके की बात नहीं करेंगे। चलिए सब लोग शेयर कर दीजिए, आप लोग, कोई दिक्कत नहीं, आ जाइए। चलिए ठीक है, आगे की चर्चा करते हैं। आप लोग बहुत ज्यादा मजे लेने हैं आज। तो मैंने क्या बोला, विनिमय, यानी कहने का <laughs> मतलब है कि विनिमय, यानी हमने हड़प्पा सभ्यता में क्या बताया था, बार्टर सिस्टम का प्रयोग होता था, वस्तु विनिमय प्रणाली का प्रयोग होता था। तो यहां पे भी अदल बदल वाले प्रयोग होते थे, आपके बार्टर सिस्टम का प्रयोग होता था। लेकिन जो ये अदल बदल के जो माध्यम होते थे वो किसके रूप में होता था, निष्क के रूप में होता था। तो यहाँ पे निष्क का उल्लेख मिला है। प्रधानतः पनी वर्ग के लोग करते थे, पनी का मतलब जो व्यापारी लोग होते थे वो करते थे। और यहाँ पे तो ये बात तो आप लोग सर्वविदित है, सारे लोग जानते हैं कि ऋग्वैदिक आर्य जो थे लोहे से परिचित नहीं थे, न हड़प्पा सभ्यता के लोग परिचित थे न ये परिचित थे, ये लोग भी लोहा के बारे में कुछ नहीं जानते थे। ठीक है जी, चलो अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कुछ शब्दावली की मैं चर्चा करूंगा कि ऋग्वेद में कुछ कुछ वर्ड मिले हैं, उस वर्ड को अच्छे तरीके से आपको जानना और समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, तो उसकी चर्चा हम लोग करेंगे। चलिए शेयर करो प्रिंसी, सब लोग शेयर कीजिए। ठीक है, पर्सनली किसी को कमेंट नहीं करना, आप लोग सारे लोग अच्छे हो, जो भी बोलना है हम पे बोल दो, हमको बोल दो, कोई दिक्कत बात नहीं, पर्सनली किसी को टारगेट मत कीजिए आप लोग।
चलो सब लोग शेयर कर दीजिए एक बार, आप लोग सारे लोग शेयर कर दीजिए। सब लोग बताइए कि यहां तक जितनी भी मैंने बातें आपको बताई, आपको समझ में आया कि कहीं पे कोई दिक्कत है? <laughs> चलिए जल्दी बताइए कि किसी को अगर कोई डाउट है यहां तक तो आप लोग बताइए। नहीं था सचिन, इसीलिए तो मैंने आपको बता दिया। समझ में आ गया ना, कोई दिक्कत नहीं। तेजवीर भाई, ये मेरा विश्वास है तुम पे पूरा। आदित्य इस तरीके की बात मत करा कीजिए प्लीज, पर्सनली किसी का भी नाम लेके कोई मैसेज नहीं करेगा। समझ में आ गया ना आप सारे लोगों को? चलो आगे की चर्चा करते हैं। सब लोग शेयर कर दीजिए आप लोग। अभी देखो मतलब आज इतना अच्छा माहौल मैंने आप लोगों के लिए बताया, थोड़ा हंस भी रहे, मुस्कुरा भी रहे, तब भी आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो। कम से कम अभी तक अपने क्लास में 200 बच्चे तो आ जाने चाहिए थे ना, अभी तक कहाँ है वो सारे के सारे बच्चे? यार पावर दिखाओ आप लोग, शक्तिशाली बनो, आपके अंदर वो पूरी शक्ति है जिसके चलते दुनिया में आप कुछ भी कर सकते हैं। प्लीज आप लोग करिए, शेयर करिए शानदार तरीके से। मैंने आपको क्या बताया, अब चलो अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या बोलता है कि भाई ऋग्वेद काल में कुछ शब्दों का प्रयोग किया गया है, वो अपने अकॉर्डिंग उन शब्दों को लिखा तो गया है, लेकिन हमको भी तो पता लगना चाहिए ना उस वर्ड का मतलब क्या है, उन शब्दों का मतलब क्या है। तो देखो मैंने आपको एक चीज बताया, निवी का मतलब मैंने बताया, निवी क्या है तो जो कमर के नीचे जो पहना जाने वाला, निवी का मतलब क्या है, जो कमर के नीचे पहना जाने वाला वस्त्र था उसके लिए निवी शब्द का प्रयोग किया था। अब ये क्या है, वासस। वासस का मतलब क्या है, जो कमर के ऊपर पहने जाने वाला वस्त्र होता था उसकी भी चर्चा होती है। तो मैंने तीन प्रकार के वस्त्र बताए थे ना, नीवी, वासस और अधिवास। तो जो अंडर पहना जाता था अधिवासस, जो कमर के ऊपर पहना जाता था जैसे टी शर्ट हम लोग पहनते हैं, बनियान पहनते हैं, वो वासस होते थे। कमर के नीचे जो हम लोग अपना पैंट पहनते हैं, लोअर पहनते हैं, जिस भी प्रकार का धोती पहनते हैं, पजामा पहनते हैं, उसको नीवी बोला गया है। ठीक है, इस प्रकार के वर्ड्स की भी चर्चा, क्योंकि देखो ancient history और मिडाइवल हिस्ट्री जब भी आप पढ़िए ना तो उसके वर्ड्स को अच्छे तरीके से आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि आपके पेपर में क्या होता था ना, पेपर में आपके क्या होता है कि मैचिंग के लिए पूछ देता है, उस वर्ड का एक तरफ नाम दे देता है और दूसरी तरफ उसका अर्थ पूछ देता है कि इससे इसका आशय क्या, इससे इसका मतलब क्या, इस चीज को समझिएगा आप लोग।
Very good, thank you so much Kailash Bisht. तो बात समझ में आ गया आप लोगों को। तो यहां पे मैंने क्या बताया, अधिवासस की चर्चा करें तो अधिवासस के बारे में मैंने क्या बताया कि ऊपर से धारण किया जाने वाला चादर या ओढ़नी होता था, यानी ऊपर से जो ओढ़ते थे हम लोग। तक्षा किसको बोलते थे, बरई को बोलते थे। कर्मा क्या होता था, जो धातु का काम करते थे। वेकनाट कौन होते थे, सूदखोर को बोलते थे। जो अरित्र होते थे वो पतवार होते थे, और जो अरित्री होते थे वो कौन होते थे, आपके नाविक होते थे। तो इस प्रकार से कुछ वर्ड्स हैं और उन वर्ड्स का मतलब क्या है ये चीज मैंने आपको समझाने और बताने की कोशिश करी, तो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाएगा। ये देखो, इसमें कुछ जरूरी की बात नहीं है, इसमें केवल ये बताया कि ऋग्वेद के जितने भी मंडल थे और उनके जो रचयिता का जो नाम है उस चीज का नाम यहां पे लिखा गया है। तो ये लोग आप लोग देख लेना, इसमें कुछ भी हमको बताने की जरूरत नहीं है। अब चलो, अब हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा किसके बारे में, वेद के बारे में बात कर लेते हैं कि वेद कौन कौन से थे, क्या क्या बातें आपको जाननी है। और ये जो टॉपिक है ना आप लोग खूब अच्छे तरीके से जानते हो, लेकिन मैं नहीं चाहता हूं कि क्लास में कोई भी मैं ऐसा बात छोड़ूं जिसके चलते दिक्कत हो जाएगा। ठीक है जी, चलिए सब लोग शेयर कर दीजिए। आज बहुत कम बच्चे हैं क्लास में, आज थोड़ा सा भी मजा नहीं आ रहा है। सब लोग शेयर कीजिए, लाइक कीजिए आप लोग अगर आपको अच्छा लगता है। भूपेंद्र भाई मेरा नमस्ते, कैसे हो? एक बार सब लोग शेयर कर दीजिए। देखो 100 बच्चे देख रहे हैं अपने क्लास के, और 100 बच्चे कौन है जो अपने क्लास के रेगुलर स्टूडेंट हैं। समझ जाओ कि जब 150 के ऊपर अपने क्लास जाने लगे ना, तब उस दिन पता चलेगा कि आप लोग सही में शेयर कर रहे हो। अभी तक ये क्लास शेयर नहीं हो रहा है, जो अपने रेगुलर बच्चे वही क्लास में आते हैं 100 बच्चे, उससे काम नहीं चलेगा। प्लीज आप लोग शेयर कीजिए। आप लोगों को क्या लगता है मैं कहीं पे कोई कमी छोड़ता हूं क्या, कहीं पे कुछ दिक्कत है क्या, मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाता हूं क्या सही तरीके से? मैंने आपको 50 बार बोला है कि अगर आपको लगता है ना, मेरे जो मुंह पे बोल दो, सामने बोल दो, हम बुरा नहीं मानते उन चीजों का। अगर मेरे में कमी होगा मैं उसको इंप्रूव करके आपके सामने बीच में लाऊंगा। भाई कुछ ना कुछ तो कमी होगी ना जिसके चलते आप लोग शेयर नहीं करते हो। अगर आपको अच्छा लगता तो भाई शेयर करोगे ना, अगर नहीं लगता है तभी तो नहीं करते हो। क्यों नहीं करते हो? दिक्कत की बात यह है ना, हालत खराब होती है, अच्छी नहीं लगती है। एक तो गर्मी, ऊपर से आप लोगों का इस प्रकार से निगेटिव सपोर्ट, तो अंदर से पूरा हिल जाता है आदमी। Sanskrit Mukherjee thank you so much भाई मेरा, बहुत बहुत धन्यवाद। सब लोग शेयर कीजिए एक बार, सारे लोग करोगे ना मिलके। देखो यहाँ पे 100 बच्चे हैं ना कंटिन्यूअस, 100 बच्चे एक साथ फोन उठा के, अगर 100 बच्चे एक साथ फोन उठा के अगर एक साथ शेयर कर दें तो जानते हो क्लास का क्या हालत होगा। यहाँ पे 1000 बच्चे आ जाएंगे 2 मिनट के अंदर। अलग बात है फिर वो चले जाए, लेकिन 1000 बच्चे आ जाएंगे। लाइक कम से कम यहाँ पे 2000-3000 हो जाएगा। लेकिन आप लोग अपनी शक्ति को नहीं समझते हो। और मैं आज कितना लोगों का लगता है कि 64 नंबर क्लास, क्लास नंबर 64 है, मतलब बासठ तिरसठ नंबर क्लास है, यानी इतना क्लास मैंने आपको साथ बिता दिया, यानी कहने मतलब कि कम से कम साठ सत्तर घंटा तो बिता दिया ना होगा। संडे स्पेशल को लेके अगर प्रीवियस ईयर को मिला के बात करें तो सौ घंटा मैंने आपके साथ बिताया, यानी सौ दिन, मतलब सौ घंटा बिताया आपके साथ। सौ घंटे में भी आप हमारी पहचान नहीं कर पाए कि ये इंसान हमारे लिए सही है। मैंने तो आपको पहचाना, इसलिए तो मैंने आपके लिए हमेशा मेहनत करने के लिए तैयार रहता हूँ। लेकिन आप लोगों के अंदर ये भी नहीं हो पाई कि चलो इंसान अच्छा कर दे, इसको एक दिन ऐसा कर दे कि दिल खुश कर दे, डेली कम से कम पाँच सौ बच्चों को लेके आ जाए क्लास में। आप ही लोग लेके आओगे ना, मैं किसी का कान पकड़ के तो लेके आऊंगा नहीं, बात समझ रहे हैं ना आप लोग। चलिए जी, कोई दिक्कत नहीं है। अब वेद की बात करें, वेद आपके टोटल कितने हैं? वेद आपके टोटल चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद और कौन सा आपका सामवेद। कौन सा? सामवेद। ये चार वेद है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ये चार आपके वेद है, आपको पता है। तो बोले कि ऋग्वेद, यजुर्वेद और जो आपका सामवेद है, ये तीनों के तीनों जो आपके वेद है, इन तीनों वेदों को क्या कहा जाता है? एक साथ मिला के वेद त्रयी के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? वेद त्रयी के नाम से जाना जाता है, या इसी को त्रयी के नाम से भी जाना जाता है। तो भाई ये अथर्ववेद जो था ये बाद का वेद था, इसको बाद में ऐड किया गया था, बाद में इसको जोड़ा गया था। इसको छोड़ के जो आरंभ के जो तीनों वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, इन तीनों को किस नाम से जानते हैं? वेद त्रयी कहा जाता है या त्रयी कहा जाता है। अब बताया जाता है कि जो आप वेद पढ़ते हैं उन सारे वेद की या तो ऋग्वेद की चर्चा करें, या तो यजुर्वेद की चर्चा करें, या सामवेद की चर्चा करें, उन सारे अपने अपने इंडिविजुअल वेद के चार भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? चार भाग होते हैं। कौन कौन से? संहिता होता है, ब्राह्मण ग्रंथ होता है, आरण्यक होता है और उपनिषद होता है। ये चार भाग। अगर हम मान लो कि एग्जाम्पल के तौर पे अगर हमने ऋग्वेद लिया तो ऋग्वेद के आपके चार भाग होंगे। एक कौन होगा आपका संहिता, दूसरा कौन होगा ब्राह्मण, तीसरा कौन होगा आरण्यक, चौथा कौन होगा उपनिषद। वैसे ही यजुर्वेद की बात करें तो यजुर्वेद के भी ये चार भाग होंगे, आपके सामवेद के भी ये चार होंगे, अथर्ववेद के भी चार होंगे। तो मैंने तीन चीजें अभी सीखी कि भाई चार वेद है, उनमें से तीन को वेदत्रयी बोला जाता है अथर्ववेद को छोड़ के। फिर मैंने बोला कि जितने भी आपके जो चारों वेद होते हैं इंडिविजुअली सबके चार भाग होते हैं, और चार भाग कौन कौन से होते हैं ये भी मैंने आपको बताने की कोशिश करी, समझाने की कोशिश करी। ठीक है जी, अब चलो आगे की बात करते हैं। अब एक एक करके थोड़ा सा वेदों के महत्व के बारे में समझ लेते हैं, जान लेते हैं। तो ऋग्वेद की अगर हम बात करते हैं तो ऋग्वेद में आपके टोटल कितने मंडल की चर्चा करी गई है? दस मंडल की चर्चा करी गई है। कितने सूक्त की चर्चा करी गई है? दस सौ अट्ठाईस सूक्त की चर्चा करी गई है। जिसमें से बताया गया है, जिसमें से बताया गया कि दस सौ सत्रह जो सूक्त है वो साकल में है, और जो आपका ग्यारह सूक्त है वो आपके कहां पे? वालखिल्य में है। ये सारे के सारे ग्रंथ के नाम है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग। तो बात समझ में आ गया। फिर बताया जाता है कि इन दस मंडलों में, इन दसों मंडल में दूसरे से सातवें तक के मंडल, दूसरे से सातवें तक के मंडल, दूसरे से सातवें तक के मंडल क्या माने जाते हैं? प्राचीन। इसकी चर्चा मैंने पहले भी बता दिया। फिर मैंने क्या बोला कि अगर इसके कुछ इंपॉर्टेंट मंडल की चर्चा करें तो एक कौन सा आ जाता है आपका तीसरा मंडल, जिसमें गायत्री मंत्र की चर्चा करी गई है। किस मंत्र की चर्चा करेगी? गायत्री मंत्र की चर्चा करेगी। फिर एक आ जाता है सातवां मंडल। इस सातवें मंडल में एक युद्ध की चर्चा करी गई, दस राज युद्ध की चर्चा करी गई है। और इस युद्ध के बारे में इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि इसी से कहीं ना कहीं हमारे जन, जनपद और महाजनपद का पता चलता है। नौवें मंडल में आपके किसकी देवता सोम की चर्चा करी गई है, इसके बारे में जो कि एक प्रकार के वेजिटेशन आपका जूस होते थे, मतलब वनस्पति रस, जिसको पीने के बाद आप दुनिया के अलग कोने में चले जाते थे। फिर आपका कौन सा हो जाता था दसवां मंडल, जिसमें आपके पुरुष सूक्त की चर्चा मिलती है। किसकी चर्चा मिलती है जी? पुरुष सूक्त की चर्चा मिलती है। और इस पुरुष सूक्त में से ही आपके चार वर्णों का उद्भव हुआ, जिसको ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र बोला। और इसके पीछे तर्क दिया गया कि इनको अलग-अलग क्यों बोला, तो बोला कि जो ब्राह्मण के, ब्रह्मा भगवान के मुख से निकले उनको ब्राह्मण बोला गया, जो उनके बाजू से निकले उनको क्षत्रिय बोला गया, जो उनके थाई वाले पार्ट से, जंगा वाले पार्ट से निकले उसको वैश्य बोला गया, जो उनके पैरों वाले पार्ट से निकले उनको शूद्र बोला गया। तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में इसको क्या किया गया है, बताया गया है, डिफाइन किया गया है। तो ये चारों के चारों मंडल आपके क्या है, इंपॉर्टेंट है। और ऐसे मैंने दसों मंडलों की चर्चा आपके बारे में कर दिया है। तो तृतीय मंडल में किस मंत्र की चर्चा करें, गायत्री मंत्र। अब ये गायत्री मंत्र किसको आपका डेडिकेटेड है, ये जी आपको पता है ना, सावित्री देवता को डेडिकेटेड है। और इस सावित्री कौन थे? ये सूर्य देवता थे। कौन थे आपके? सूर्य देवता थे। उनके आराध्य के लिए, उनकी पूजा करने के लिए इस मंत्र को क्या किया गया, विश्वामित्र के द्वारा रचित किया गया। तो ये बात समझ में आ गया। नौवें मंडल की चर्चा करें तो सारे के सारे नौवें मंडल में जो 114 मंत्र आपके हैं वो सब के सब 114 मंत्र किसको समर्पित है? सोम को समर्पित है। अगर हम दसवें मंडल की बात करें, किसके मंडल की बात करें, दसवें मंडल की अगर हम चर्चा करें तो उसमें पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम शूद्र का चर्चा किया गया है। और शूद्र क्या था, तो बताया गया कि जो सबसे निचला वर्ण होता था उसी को शूद्र के नाम से यहां पे बताया गया है। और दो ब्राह्मण ग्रंथ इसके हैं, एक को ऐतरेय और एक को कौशिक बोला जाता है। तो मैंने क्या बोला कि सारे वेद के चार भाग होते हैं, ब्राह्मण होता है, आरण्यक होता है, उपनिषद होता है। तो उसी तरीके से अगर ऋग्वेद के दो ब्राह्मण ग्रंथ की बात करें तो एक आपका ऐतरेय और दूसरा आपका कौशिक की। ये बात समझ में आ गया आप लोगों को। चलो बिना लेट के हम आगे की चर्चा करते हैं।
नेक्स्ट हम लोग समझते हैं कि नेक्स्ट आपको कौन सा बात समझनी है। चलिए जी नेक्स्ट की चीज समझिए। तो ऋग्वेद आपको समझ में आ गया, हमको लगता है पहले से भी बहुत सारी चीज इसके बारे में पता होगा, केवल हम रिवीजन करवा दे रहे हैं आप लोगों का। यजुर्वेद की बात करें तो यजुर्वेद में क्या बताया गया है? यज्ञ के नियमों के बारे में बताया गया है, यज्ञ के विधि विधानों के बारे में बताया गया, रिचुअल्स के बारे में बताया गया है कि किस प्रकार के मंत्र होंगे, किस प्रकार से कोई आपको यज्ञ करना है, किस प्रकार से बैठना है, किस प्रकार से उसमें मंत्रोच्चारण करना है, उस यज्ञ की विधि कब कौन सी होगी, कब कब आपको आहुति देना है, कब कब उठ के आरती घुमाना है, कब उसके चारों तरफ घूमना है, इन सारी चीजों की चर्चा उसके बीच में करी गई होगी यजुर्वेद के बारे में। और कर्म कांड को जो सब आपका संपन्न कराने वाला जो पुरोहित होता था, यानी जो यजुर्वेद को कराता था, जो यज्ञ कराता था, उसको क्या बोलते थे? अधर्वयु के नाम से जानते थे। और इसके दो शाखाएं हैं। अगर यजुर्वेद की शाखा की बात करें तो दो शाखाएं, दो ब्रांचेज हैं। एक को कृष्ण यजुर्वेद बोला गया है, जिसके बारे में बताया जाता है कि पद्य और गद्य दोनों में लिखे गए हैं, प्रोज और पोएट्री दोनों में लिखे गए हैं। लेकिन अगर शुक्ल यजुर्वेद की बात करें तो केवल और केवल क्या है, ये पद्य में है। इसीलिए बताया जाता है कि यजुर्वेद मात्र एक ऐसा मतलब आपका वेद है जो आपके गद्य और पद्य दोनों में लिखे गए हैं। इस चीज का साक्ष्य आपको यहां से मिलता है। और इसके दो ब्रांचेज है, इस चीज को भी समझिएगा आप लोग, खूब अच्छे से समझना आप सारे के सारे लोग, और लाइक शेयर करते रहिए आप लोग, रुकिए मत। शतपथ ब्राह्मण की बात करें तो शतपथ ब्राह्मण यजुर्वेद के आपके ब्राह्मण ग्रंथ है। मैंने क्या बोला कि सारे वेदों के अपने अपने ब्राह्मण ग्रंथ होंगे, आरण्यक होंगे, उपनिषद होंगे, सारे के होंगे। तो उसी संदर्भ में मैंने बताया कि अगर यजुर्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ की बात करें तो कौन सा है? शतपथ ब्राह्मण। और इसमें क्या है? पुनर्जन्म का सिद्धांत की चर्चा करी गई है। अगर आपके रीबर्थ का थ्योरी, थ्योरी ऑफ रीबर्थ आपको पता लगाना है तो रीबर्थ आपको कहां से पता चलेगा? शतपथ ब्राह्मण से पता चलेगा। कहां से पता चलेगा? आपके शतपथ ब्राह्मण से चलेगा। तो यजुर्वेद भी आप लोग समझ गए। सब लोग एक बार शेयर कर दो प्लीज अगर आप लोगों को क्लास पसंद आ रही हो तो। फिर हम सामवेद की चर्चा करते हैं। सामवेद के बारे में क्या समझना है तो आप लोग समझते हैं कि जहां कहीं पे भी आप पढ़ते हैं तो उसमें बताया जाता है कि मंत्रों को ना, मंत्रों को स्वर के साथ गाया जाने लगा, सस्वर यानी म्यूजिकली, यानी कहीं मतलब उसको स्वरबद्ध करके गाया जाने लगा। इसीलिए इस सामवेद को फादर ऑफ इंडियन म्यूजिक के नाम से भी जाना जाता है, यानी भारतीय संगीत का जनक भी बोला जाता है। किसको? सामवेद को बोला जाता है। क्यों? क्योंकि अभी तक जितने भी मंत्रोच्चारण होते थे फॉर्मली सिंपल जनरली होते थे, लेकिन इस समय सामवेद के आने के साथ साथ वो जो मंत्र थे उनका उच्चारण प्रोनाउंसिएशन सस्वर में होने लगा। एक ऐसा लगता था कि कोई आपके सामने बैठ के मंत्र नहीं पढ़ रहा है बल्कि गीत गा रहा है। तो कभी-कभी होता है, आप लोगों ने देखा होगा शादी विवाह या किसी भी यज्ञ अनुष्ठान में कि कोई जब पंडित या जो, जो ग्रुप आपके ब्राह्मण्स होते हैं, ग्रुप ऑफ ब्राह्मण्स होते हैं, जो मंत्रोच्चारण करने लगते हैं एक साथ, तो पूरा भीड़ लग जाता है उनको सुनने के लिए, देखने के लिए कि भाई कितना अच्छा लगता है, आपके कानों को भी अच्छा लगता है। तो उसके पीछे कारण क्या है? तो उसके पीछे यही बातें आपको बताई गई है कि भाई मंत्रों को क्या किया कि म्यूजिकली यानी चीजें पसंद आने लगे, कानों को आपको सुनने में अच्छा लगे, तो इसीलिए इस सामवेद को क्या बोला जाता है? फादर ऑफ इंडियन म्यूजिक बोला जाता है, भारतीय संगीत का जनक बोला जाता है। इस बात को समझ गए आप लोग? चलो आगे की चर्चा करते हैं। इसके जो पाठकर्ता होते थे, जो पढ़ते थे, उनको उद्रात्री या उद्गाता के नाम से जाना जाता था। इसकी प्रमुख शाखाएं की बात करें तो जैमिनीय बराबर पूछा जाता है और भारतीय संगीत का जनक भी इसको कहा जाता है। इस बात को समझ गए। अब हम नेक्स्ट बात आपके सामने करने जा रहे हैं। तो ये तीनों वेदों के बारे में आप लोग समझ गए, हमको नहीं लगता है कोई दिक्कत होगा। अब हम अथर्ववेद की चर्चा करते हैं। जैसे हम अथर्ववेद की चर्चा करें तो अथर्ववेद का मतलब है कि जो विषय वहां से छूट गए, यानी जादू टोना, अंधविश्वास, भूत प्रेत, सारे चीजों की चर्चा, साथ ही साथ औषधि की चर्चा, आपकी जड़ी बूटियों की चर्चा, इन सारे चीजों की चर्चा आपके कहां पे मिलने लगता है? अथर्ववेद में मिलने लगता है। यानी ये किसके द्वारा रचित है? अथर्वा ऋषि के द्वारा रचित है। 731 मंत्र है और लगभग 6000 पद्य है। इसमें वशीकरण की बात, जादू टोना की बात, मरण, भूत प्रेत के मंत्र, औषधियों का वर्णन इसमें किया गया है। और ये जो आपका अथर्ववेद है, इसके बारे में एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहां से पूछा जाता है। ये कन्याओं के जन्म की निंदा करता है। क्या करता है जी? ये कन्याओं के जन्म को सही नहीं मानता है, उसको क्रिटिसाइज करता है। वो कौन सा आपका अथर्ववेद। इस चीज को समझ गए। इसमें सामान्य मनुष्य को विचार और अंधविश्वासों का विवरण है, सुपरस्टिशन की बातें करी गई, एक्सप्लेनेशन किया गया उसको। साथ ही साथ इसका जो प्रतिनिधि सूक्त था उसको पृथ्वीवीर सूक्त के नाम से जानते थे और करने वाला उसको क्या बोलते थे? ब्रह्मा बोलते थे। और इसी में अथर्ववेद में ही बोला गया है कि प्रजापति की दो पुत्रियां है, एक को क्या बोला जाता है? सभा बोला जाता है और दूसरे को क्या? समिति बोला जाता है। और इसको क्या बोला गया? प्रजापति की दो पुत्रियां। तो ये बात भी आपके कहां से पता चलती है? अथर्ववेद से ही पता चलती है। इसको भी आप लोग नोट कर लेना। चलो आगे की चर्चा करते हैं, नेक्स्ट देखते हैं कि अथर्ववेद के बारे में बाद आपको क्या पढ़ना है, क्या समझना है। उपनिषद के बारे में देख लेते हैं। भाई उपनिषद क्या है, जिसको वेदांत के नाम से भी जानते हैं। उपनिषद का मतलब क्या होता है? तो बोले कि शिष्य द्वारा ज्ञान प्राप्ति हेतु गुरु के समीप बैठना। जैसे आप मेरे समीप बैठ के कहीं मोबाइल पे, मैंने समीप का मतलब क्या है कि मैं आपके स्क्रीन पे दिख रहा हूं, तो ऐसा तो नहीं कि पांच किलोमीटर दूर से आप हमको देख रहे हैं। सामने आपने कंप्यूटर रखा होगा, स्क्रीन रखा होगा और उससे आप लोग देख रहे होंगे। और एक बार सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि अपना क्लास मात्र अब दस मिनट बचा है, सब लोग प्यार से भाई, अगर आप लोगों को लगता है कि आपका भाई कुछ आप चीज आपको सही चीजें बता पाता है, सही चीजें एक्सप्लेन कर पाता है, समझा पाता है, मैं इस बेसिस पे आपसे वोट नहीं मांगता हूं, आपका प्यार चाहिए हमको। एक बार सब लोग दिल लगा के इस सेशन को शेयर और लाइक कर दीजिए आप लोग। टारगेट बस एक ही है कि जिस दिन से अपने क्लास में ढाई सौ से तीन सौ बच्चे कांस्टेंट रहने लगे ना, हम नहीं बोलते कि अपने क्लास में दस हजार बच्चे आने चाहिए, लेकिन जिस दिन से 250 से 300 बच्चे अगर कांस्टेंट अपने क्लास में रहने लगे, उस दिन मैं समझ जाऊंगा कि आप लोगों ने मेरे मेहनत का फल दिया है, आप लोगों ने मेरी गुरु दक्षिणा दी है, और वो आप लोगों के शेयर सपोर्ट के बिना संभव नहीं है। ये चीज़ भी हमको पता है। तो अगर आप लोगों को विश्वास है, अच्छा लगता है, तो प्लीज़ सब लोग जान लगा के दिल से अपने भाई के लिए, हमारे एनर्जी को बनाए रखने के लिए इस क्लास को जरूर आप लोग शेयर कीजिएगा। ठीक है जी, समझ में आ गया आप लोगों को? ठीक है। अब ये तेज वीर तो नहीं बताते, अंधविश्वास में विश्वास नहीं करना चाहिए, वो बिना मतलब की चीज है। उपनिषद की चर्चा करें तो बताया जाता है कि अर्थ क्या है, तो गुरु के समीप बैठ के शिक्षा को ग्रहण करना। दर्शन पे आधारित पुस्तकें होती थी, फिलोसफी पे आधारित। इसमें प्रथम बार मोक्ष की चर्चा करी गई है। जो आप लोग सुनते हैं ना कि सर मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगा, तो मोक्ष जो वर्ड है उसकी प्रथम बार चर्चा आपके कहां पे मिलती है, उपनिषद में मिलते हैं। और साथ ही साथ जो भारत का जो आदर्श वाक्य है सत्यमेव जयते, वो किस उपनिषद से मिलता है जी? मुंडोक उपनिषद से मिलता है। इस बात को भी ध्यान रखिएगा। और UPPCS में बहुत बार घुमाने का प्रयास किया इस क्वेश्चन को, और मुंडोक उपनिषद के जगह पे यह भी ऑप्शन में दिया था और ये भी ऑप्शन में दिया था मंडूक उपनिषद। आप लोगों ने देखा होगा तो आप लोगों को पता होगा, ये भी ऑप्शन में दिया था, मंडूक उपनिषद भी दिया था और मुंडोक उपनिषद भी दिया था। इन दोनों में से करेक्ट आंसर था मुंडोक उपनिषद, ये आपका क्या था, गलत था। तो सत्यमेव जयते जो भारत का आदर्श वाक्य है, राष्ट्रीय वाक्य है, उसको कहां से लिया गया है, मुंडोक उपनिषद से लिया गया है। तो ये क्या है आपका, इस चीज का इंपॉर्टेंस आप लोग समझिए। और प्रथम बार इसमें मोक्ष की चर्चा करी गई है। तो ये टॉपिक हमारा समाप्त हो गया। अब हम शुरुआत कर रहे हैं उत्तर वैदिक काल की। तो एक बार सारे के सारे साथी प्यार से आप लोग बता दीजिए कि आपको ये क्लास समझ में आई कि नहीं, सब लोग बताइए, और उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक की शुरुआत करेंगे। अ, मोनू राव, पीडीएफ आपका डाउनलोड हो जाएगा बाबू, एक दो दिन लगेगा। कुछ ऐप में दिक्कत है, कुछ टेक्निकल इशू है जिसके चलते आपका पीडीएफ डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, लेकिन एक से दो दिनों में प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएंगे और फिर से आपके पीडीएफ डाउनलोड होने लगेंगे। आप परेशान मत होइए। लेकिन जहां तक मेरी बात है, मैं ए टू जेड पीडीएफ आपका मैंने अभी तक जितनी भी क्लासेस हुई है कल तक की मैंने पीडीएफ अपलोड करा दी है, तो मेरे अपलोड कराने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ टेक्निकल इशू है जिसके चलते पीडीएफ आपके सामने ओपन नहीं हो रहा है। वेरी गुड, समझ में आ गया ना आप लोगों को? चलो आगे की चर्चा करते हैं। अगर समझ में आ गया तो एक बार शेयर और लाइक कर दीजिए आप लोग। और कम से कम देखिए कोशिश ये करो कि आज की क्लास खत्म होने से पहले, आज की क्लास खत्म होने से पहले कम से कम 400 लाइक होने चाहिए, ठीक है ना? कम से कम 400, 4000 में बोलूंगा तो, तो तुम लोग पागल बोलने लगेगा। 400 लाइक होने चाहिए, कोशिश करना है।
वो भूपेंद्र बताऊंगा, अलग से बताऊंगा, वो सारी चीजों के बारे में चर्चा करेंगे, चिंता मत करिए। अभिषेक पासवान, टाइमिंग इसलिए चेंज करना पड़ेगा क्योंकि देखो सात बजे से मेरी ही क्लास रहेगी, सात बजे से मेरी ही क्लास रहेगी, लेकिन वो क्लास कैसी रहेगी, तो वो क्लास टेस्ट का रहेगा आपका, ठीक है ना, किसका रहेगा, टेस्ट का रहेगा, इस चीज का ध्यान रखिएगा। सात बजे से लेकर ग्यारह बजे तक आपका टेस्ट होगा, फिर ग्यारह बजे से आपका क्या होगा, ग्यारह बजे से कोर सब्जेक्ट की क्लास चलेगी, इस चीज का ध्यान रखिए आप लोग, ठीक है। क्लासेस तो होगी, लेकिन सात बजे से ग्यारह बजे तक आपका UPPSC का टेस्ट, टेस्ट भी तो जरूरी है ना, टेस्ट नहीं करोगे तो कैसे फायदा होगा फिर, जल्दी बताइए आप लोग, ठीक है। चलो उत्तर वैदिक काल के बारे में दो तीन बातें समझते हैं, उसके बाद टाइम हो गया, फिर हम लोग खत्म करेंगे। यहां पे क्या बताया गया, उत्तर वैदिक इतिहास की बात करें तो मैंने बताया था कि वैदिक काल को हम लोग दो पीरियड में डिवाइड करते हैं, दो पार्ट में बांटते हैं। एक को हमने क्या बोला, ऋग्वैदिक काल, दूसरे को हमने क्या बोला, उत्तर वैदिक काल। एक को रखते हैं पंद्रह सौ से एक हज़ार बीसी और दूसरे को क्या रखते हैं, एक हज़ार से छह सौ बीसी या पांच सौ बीसी रखते हैं। तो बताया जाता है कि वैदिक ग्रंथों पर आधारित है जिनकी रचना ऋग्वैदिक काल के बाद हुई, और वैदिक सूक्त या मंत्रों का जो संग्रह है उसको किस नाम से जानते हैं, संहिता के नाम से जानते हैं। और ऋग्वेद संहिता सबसे पुराना आपका क्या है, वैदिक ग्रंथ है। ये सारी बात आप लोगों को जानने की जरूरत है, ठीक है। तो कल और भी बहुत ज्यादा बातें हम बताएंगे आपके उत्तर वैदिक काल के बारे में। बोले कि गाने के लिए ऋग्वैदिक सूक्तों को चुनकर धुन में बांध दिया गया और इस पुनर्विन्यस्त संकलन का नाम क्या बोला गया, सामदेव संहिता के नाम से बताया गया। ऋग्वेदोत्तर काल की बात करें तो सामवेद संहिता, यजुर्वेद संहिता और अथर्ववेद संहिता, ये सारी की सारी चर्चा आपके ऋग्वेद के बाद वाले काल में मिलती है, बाद वाले समय में आपकी चर्चा मिलती है। फिर बोले कि यजुर्वेद में केवल ऋचाएं ही नहीं, उन्हें गाते समय किए जाने वाले अनुष्ठान की भी चर्चा करी गई है। अथर्ववेद में विपत्ति और व्याधियों के निवारण के लिए भी तंत्र मंत्र बताए गए हैं कि भाई समस्या को सॉल्व कैसे किया जाएगा, आप उसे बाहर कैसे निकल के आएंगे। फिर बोला कि वैदिक संहिताओं के बाद और भी बहुत सारे ग्रंथ लिखे गए जिन्हें ब्राह्मण कहते हैं, और इनमें वैदिक अनुष्ठान की विधियां आपकी बताई गई हैं, उनकी बताई गई सारी चीजों को, सामाजिक और धार्मिक व्याख्या भी उसमें बताई गई है। पंजाब में जो आर्यजन थे गंगा यमुना दुआब के अंतर्गत पश्चिमी उत्तर प्रदेश में फैल गए थे। नेक्स्ट क्लास का टाइम हो गया, हम लोग फिर कल मिलेंगे, तब तक के लिए आप लोग जरूर बताइएगा कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। अगर अच्छा लगा तो शेयर करिएगा, और एक से पंद्रह अगस्त तक के सारे करंट अफेयर को एक साथ अगर आप देखना चाहते हैं तो तेईस अगस्त को सुबह में साढ़े छः बजे एग्जामपुर चैनल पे जरूर जुड़िएगा आप लोग विवेक सर के साथ, ठीक है। अपने सारे दोस्तों को बता देना, रिश्तेदारों को बता देना। तो आप लोगों को क्लास कैसी लगी आप लोग बताइएगा जरूर। फिर मिलते हैं कल के क्लास में, कल इस चैप्टर को फिनिश करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, रिविजन करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सारे साथियों का। जय हिंद।